हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? आज हम डिस्कस करते हैं अपनी DCM test series 2022 NEET 2022 mole concept and redox. I hope आपका टेस्ट बहुत अच्छा गया होगा। क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन दिए गए थे जिन पे आज हम डिस्कस करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन होता है, देखिए, among the following one with the highest mass, यानी आपको हाईएस्ट मास पूछा गया है। अगर मैं बात करें तो सबसे फर्स्ट है सल्फ्यूरिक एसिड का, H2SO4 का। तो देखिए मास निकालना हो तो अपने पास मोल इज इक्वल टू क्या होता है, मास यानी द्रव्यमान अपॉन मोलर मास, ये अपने पास होता है। हमारे पास यहाँ पे मोल दे रखा है तो मास कैलकुलेट करना है। तो देखिए मास इज इक्वल टू क्या हो जाएगा अपने पास, मोल इंटू एम एम। अब सभी का इसके अंदर वन मोल है तो मैं फर्स्ट बात करता हूं सल्फ्यूरिक एसिड का। तो देखिए सल्फ्यूरिक एसिड का मोलर मास होता है 98, इसका 108 होता है, O2 का 32 होता है। तो अगर मैं सल्फ्यूरिक एसिड का देखूं ये तो वन मोल हो गया, तो फर्स्ट ऑप्शन में अपने पास 98 ग्राम हो गया, सेकंड ऑप्शन में 108 ग्राम हो गया, थर्ड ऑप्शन में पहले से कैलकुलेट कर रखा है 44 ग्राम और फोर्थ ऑप्शन में 32 ग्राम। तो ये पूछ रहा है मैक्सिमम मास किसका है, सेकंड, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन। तो अगर मैक्सिमम मास के देखें तो हमारे पास option number two, one mole of Ag के अंदर मैक्सिमम मास होता है। ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट। नेक्स्ट, नेक्स्ट अपने पास आता है क्वेश्चन नंबर टू, कहता है one mole of electron, mass of one mole of electron, एक मोल इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है, एक मोल इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है। तो अगर मैं कहूं mass, mass is equal to क्या होता है अपने पास, मोल इनटू मोलर मास, या सीधा सा अगर मैं बात करना चाहूं, कैलकुलेट करना चाहें तो आपके पास देखिए मोल इज इक्वल टू क्या होता है, मास अपॉन मोलर मास। ये तो जनरली किसी एटम के लिए कैलकुलेट करते ही है हम। आपको पता है वन मोल इलेक्ट्रॉन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, one mole electron containing six point zero two into ten to power twenty three electron. ठीक है, ये तो इतने हो गए अपने पास है अब ये कह रहा है कि मास इज इक्वल टू क्या होगा अपने पास, मास इज इक्वल टू होगा mole into 9.1 into ten to power minus thirty one K G. ये मास होता है एक, एक इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है, 9.1 into ten to power minus thirty one K G one electron का मास होता है। ठीक है, इसको अगर एन ए से मल्टीप्लाई कर दे, यानी आवोगाद्रो नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आता है 5.4 into ten to power minus seven K G. यानी मोल अपने पास वन है ही है। सीधा सा अगर आंसर देखना चाहें तो वन मोल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं भैया, एन ए जितने। N A one mole electron, one electron का मास होता है अपने पास nine point into ten to power minus thirty one K G. तो भैया एन ए में कितने होंगे उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, ऑप्शन नंबर फोर। क्लियर? सीधा सा है आपको वन मोल इलेक्ट्रॉन का मास, वन मोल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, आवोगाद्रो नंबर जितने, आवोगाद्रो नंबर का मास, टोटल इलेक्ट्रॉन का मास कितना होगा, एक इलेक्ट्रॉन के मास से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, what is the mass of 0.5 mole of N2, यानी N2 के 0.5 मोल का द्रव्यमान क्या है। तो आपको पता है वन मोल N2 जो होता है, वन मोल N2 का द्रव्यमान आपको पता है 28 ग्राम होता है। तो भैया 0.5 मोल का कितना होगा, 0.5 मोल N2 का द्रव्यमान हो जाएगा 14 ग्राम। सेकंड थर्ड ऑप्शन हो जाएगा अपने पास। क्लियर? नेक्स्ट फोर है the solution, a solution containing 20 gram salt of 80 gram water, यानी 20 ग्राम कोई भी सॉल्ट को 180 ग्राम वाटर में डिसोल्व किया है। कहता है calculate the concentration of mass by mass, W by W पर इसकी परसेंटेज निकालना है। तो आपको पता ही है weight by weight, weight by weight percent क्या होता है, mass of, mass of solute upon mass of solution, mass of solution, mass of solution into hundred, ये हमारे पास होता है। तो देखिए मास ऑफ सॉल्यूट अगर ये करा है कि 20 ग्राम है तो 20 अपॉन मास सॉल्यूशन का मास सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट को ऐड करके करना है, तो अपने पास हो गया 200 इंटू 100। सॉल्व कर लो भैया इसको, 10%, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर?
फिफ्थ आता है अपना क्लोरीन का क्वेश्चन। देखिए भैया, atomic mass of chlorine is 35.5, calculate the mass of 4.5 mole of chlorine gas. यानी आपको atomic mass of Cl, Cl का एटॉमिक मास दिया है, यानी क्लोरीन का मास दे दिया आपको 31, तो Cl का मास अगर 35.5 है अपने पास, तो Cl2 का मास कितना होगा भैया, 71 ग्राम होगा। आपको पता है मोल is equal to क्या होता है, mass upon molar mass, mass upon molar mass, और तो मास is equal to क्या होगा भैया, मोल इनटू एम एम। अपने पास आपको पता है मोल की निकालें, 4.5 मोल के लिए पूछा है, मास मोलर मास 71 है, अगर इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो अपने पास 319.5 ग्राम आता है। ये हमारे पास option number 4। Clear. Question number 5। Next है the maximum number of molecule are present in maximum अपने पास अणुओं की संख्या अधिकतम कितनी है। देखिए N2 का निकालना है, आपको पता है एक फॉर्मूला होता है N upon N A into volume by 22.4। ये रिलेशन ले सकते हैं हम, मोल का रिलेशन होता है नंबर ऑफ एंटिटी और अपॉन एन ए और वॉल्यूम एस टी पी के ऊपर ये वॉल्यूम का रिलेशन होता है। तो हमको निकालना है एन। फर्स्ट ऑप्शन की बात करता हूँ, एन एच एन टू का निकालना है, वो क्या निकलेगा भैया, एक फॉर्मूला यहाँ से अपने पास एन is equal to formula क्या बन जाएगा, N A into V upon 22.4, ये फॉर्मूला बनता है। तो फर्स्ट ऑप्शन का नंबर ऑफ एंटिटी कैलकुलेट करना है हमको, तो एन ए तो सब में कॉमन है, तो एन ए को तो ऐसे कैसे रख लीजिए। अब फिर पहले दे रखा है 5 लीटर, तो 5 अपॉन 22.4, अगर मैं इसको कैलकुलेट करता हूं तो मेरे पास आता है 0.22 एन ए। और इसकी एटॉमिसिटी अपने पास इसमें अधिकतम अणुओं की संख्या पूछी है, मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल पूछा है, तो मॉलिक्यूल में जरूरत नहीं है अपने पास, इंटू एन ए, तो 22 आ गया। फिर सेकंड ऑप्शन में अपने पास कैलकुलेट करना है एन एच टू का मास दे रखा है, तो आपको पता ही है 0.5 मास दे रखा है, तो मास into N A upon molar mass, ये फॉर्मूला लगेगा इसका। तो इसको कैलकुलेट कर लीजिए। अपने पास मास दे रखा है अपने पास पॉइंट फाइव अपॉन मोलर मास आपको पता ही है कितना, हाइड्रोजन का मोलर मास टू होता ही है, इंटू एन ए, ये कैलकुलेट हो जाएगा अपने पास। थर्ड ऑप्शन में अगर देखें हम O2 का टेन ग्राम दे रखा है, तो वही बात N O two, O two के अंदर कितने मॉलिक्यूल होंगे भैया, तो ten into N A upon इसका मोलर मास थर्टी टू हो जाएगा, जिसको सॉल्व करेंगे तो अपने पास आएगा जीरो पॉइंट थ्री वन। इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो मेरे पास आता है जीरो पॉइंट टू फाइव। और फोर्थ ऑप्शन हमारे पास एन एच वापस एच टू का है ट्वेंटी फाइव लीटर, तो twenty five litre fifteen litre sorry fifteen litre, fifteen into N A upon twenty two point four. अगर इसको सॉल्व करें तो हमारे पास zero point six six N A आता है, इसमें सिक्स सिक्स एन ए आएगा। तो कहने का मतलब सबसे मैक्सिमम अगर मॉलिक्यूल है इसमें ट्वेंटी टू है, इसमें ट्वेंटी फाइव है पॉइंट और पॉइंट थर्टी वन है, इसमें पॉइंट सिक्स सिक्स है, तो इसका अपने पास हो गया फोर्थ ऑप्शन। एस टी पी पे एच टू का गैस अपने पास फिफ्टीन लीटर होता है। ओके, देखिए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन अपना सेवन, इसमें देखिए, इसमें आपने एक रिएक्शन दे रखी है अपने पास, ये रही, कह रहा है कि ये बॉक्साइड है अपने पास, इस बॉक्साइड में थ्री कार्बन, थ्री कार्बन लेने से मेरे को फोर एल्यूमिनियम मिलता है, थ्री मोल ऑफ कार्बन को लेने से फोर मोल मिलता है। ये कह रहा है कि टू सेवेंटी थ्री के जी अगर मैं ले लूं तो मेरे को ये कितना मिले रिक्वायरमेंट होगी। तो भैया सिंपल सी बात करें तो अगर मैं केजी की बात कर रहा हूं तो केजी के देखेंगे तो देखिए ग्राम अगर निकालें इसका तो कहा, कहा जाता है कि अगर ये वन जीरो एट ग्राम मिले, वन जीरो एट केजी की अगर बात करूं मैं, वन जीरो एट केजी की अगर बात करें तो ये मेरे को थर्टी सिक्स केजी लेना पड़ेगा। भाई अगर थर्टी सिक्स ग्राम लूंगा तो ये वन जीरो एट ग्राम, थर्टी सिक्स के जी लूंगा तो ये तो वन जीरो एट के जी। तो अगर कहें तो कहते हैं वन जीरो एट ग्राम एट के जी के लिए मेरे को कितना कार्बन की रिक्वायरमेंट है, थर्टी सिक्स के जी कार्बन, कार्बन चाहिए। तो वन के जी के लिए भैया थर्टी सिक्स अपॉन वन जीरो एट और टू सेवेंटी थ्री के जी के लिए तो 36 upon 108 into two seventy three is equal to 90 K G, option number 4। तो सीधा सीधा फॉर्मूला है, रिएक्शन बैलेंस करके आपको बैलेंस इक्वेशन दे रखी है तो आपके लिए बेनिफिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, 22 litre of H2 mix with 11.2 litre of Cl2 each STP, the mole of HCl, HCl के मोल कितने मिलेंगे हमको? तो देखिए हम कह रहे हैं कि H2 plus Cl2 is equal to two HCl लिख लेते हैं, ये हमारे पास होता है। तो आपको पता है वन मोल अगर इसको लूंगा, वन मोल लूंगा तो ये टू मोल मिलेंगे हमारे पास। तो अगर मैं मोल की बात करता हूं तो mole is equal to one mole ये लेंगे, वन मोल, वन मोल में आपको पता है कितना लीटर होता है, 22.4 लीटर होता है। इसी तरह वन मोल के अंदर 22.4 लीटर होगा, तो ये हमारे पास कितना मिलेगा, 44.8 लीटर मिलेगा। और 44.8 लीटर में टू मोल होते ही है। बट ये कह रहा है कि अगर मैं ये 22.4 ले लूं बट ये 1.2 ले लूं, तो आपको पता है कि वन मोल का डबल मिलता है, तो इस, हम इसका वॉल्यूम क्या कर रहे हैं, हाफ, तो ये भी हाफ हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, वन मोल मिलेगा हमको। ये एक तरह से लिमिटिंग रिएजेंट वर्क करेगा, ध्यान रखना, एल आर लिमिटिंग रिएजेंट। तो हमारा option number first, option number first हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 20 ग्राम मैग्नीशियम कार्बन, एक आपको कार्बोनेट लिया है, उसका 20 ग्राम सैंपल है। वो कह रहा है कि अगर उसको हम हीट करते हैं तो 8 ग्राम मैग्नीशियम ऑक्साइड देने के लिए, देने के लिए विघटित हो जाता है। यानी नमूने में मैग्नीशियम कार्बोनेट की शुद्धता पूछी है। आपको पता है मैग्नीशियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या होता है, M G C O three is equal to, is equal to M G O plus C O two, ये विघटित होता है। ये कह रहा है कि शुरुआत मैंने 20 ग्राम लिया है, ये 20 ग्राम ले लिया मैंने। ये कह रहा है कि मैग्नीशियम ऑक्साइड 8 ग्राम मिल रहा है हमको, 8 ग्राम अगर मैग्नीशियम ऑक्साइड, तो देखिए अगर सिंपल सी बात करें तो ये कह रहा है कि मैग्नीशियम कार्बोनेट की शुद्धता प्रतिशतता निकाली है, यानी 20 ग्राम लेने लेते हैं बट हमें विघटित होने पर 8 ग्राम मैग्नीशियम ऑक्साइड मिलता है, तो बताइए प्रतिशत शुद्धता क्या होगी। तो देखिए अगर कहूं कि फोर्टी, एट्टी फोर ग्राम अगर ये लेता हूं मैं, अगर मैं 44 ग्राम अगर ये लेता हूं तो ध्यान रखना मैग्नीशियम ऑक्साइड हमें 40 ग्राम मिलेगा, 40 ग्राम मिलेगा। तो मैं कहूं 40 ग्राम MgO के लिए हमको कितनी रिक्वायरमेंट है भैया, 84 ग्राम। तो एक ग्राम के लिए कितनी रिक्वायरमेंट होगी भैया, 84.40 ग्राम। तो कितना रिक्वायरमेंट है अपने पास, 8 ग्राम की भैया कह रहा है। तो हमारे पास 8 ग्राम मैग्नीशियम ऑक्साइड मिला है भैया, तो हमारे पास क्या मिलेगा, 8 ग्राम के लिए क्या होगा, 84 इंटू एट, अगर इसको सॉल्व करें हम तो हमारे पास आता है 16.8 ग्राम। तो 16.8 ग्राम मिला हमको। तो देखिए परसेंटेज प्योरिटी क्या होगी भैया, 16.8 अपॉन 20 इंटू 100, और इसको सॉल्व करते हैं तो अपने पास 84% आता है। तो 84% अपने पास मिलता है। तो 8 ग्राम की रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर कहेंगे 1 ग्राम के लिए 1 ग्राम में इतना होता है, तो 8 ग्राम में कितना होगा, इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए अगर सिंपल से सॉल्व करना चाहें, ठीक है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 9। नेक्स्ट क्या रहता है, सिग्निफिकेंट नंबर पे है। आपको पता ही है सिग्निफिकेंट नंबर में अगर निकालें तो इसके अंदर आपको लेस देन 1 है तो अपने पास ये जीरो, तो ये जो जीरो होंगे ये तो नॉट सिग्निफिकेंट होंगे, एस एफ नहीं होंगे ये, तो हमारे पास इसका सिग्निफिकेंट नंबर 2 हो जाएगा। बाकी मोर देन 2 होते हैं तो significant all the left, left जो अपने राइट साइड जितने भी जीरो होंगे वो सिग्निफिकेंट नंबर होंगे, तो ये 3 हो जाएंगे। और मोर देन 1 है तो सारे क्या, मोर देन 1 वैल्यू है तो ऑल द नॉन जीरो और जीरो सारे क्या है, सिग्निफिकेंट नंबर होंगे। तो 3 2 3 4 ऑप्शन नंबर 2 क्लियर। ये तो सिग्निफिकेंट है, नंबर याद रखना है सीधा सा। नेक्स्ट है अपने पास 7.75 gram of gas occupy 5.8 litre of volume at STP gas, यानी 7.7 ग्राम गैस है एसटीपी पे 5.8 लीटर स्थान घेरती है। तो भैया ये कह रहा है कि गैस कौन सी होगी, तो देखिए अपने पास mass upon molar mass is equal to volume upon 22.4 होगा। तो यहां से मोलर मास निकाल लीजिए भैया, molar mass is equal to क्या होगा, मास इंटू 22.4 अपॉन वॉल्यूम।
तो मास हमको दे रखा है 7.75 ग्राम, वॉल्यूम हमको दे रखा है 22.4 और वो सॉरी वॉल्यूम ये हो गया 24, 5.8 वॉल्यूम अपन को गिवन है। अगर इसको सॉल्व करें हमारे पास तो 29.93 आता है, जो अप्रोक्स 30 के होता है। तो अपना देख लीजिए 30 के अंदर इसका मोलर मास 30 होता है, इसका मोलर मास तो 28 और 16 हो गया, 28 16 44 हो गया, इसका मोलर मास 32 होता ही है और इसका 44 होता है। तो अपने पास ऑप्शन नंबर 1 एनओ गैस हो गई। तो यहाँ कुल मिला के मोलर मास कैलकुलेट करना है कि नेक्स्ट है आपका equivalent weight of bivalent metal is 37, the molecular weight of its chloride is. Molecular weight कितना होगा? तो देखिए ये कह रहा है कि बाईवैलेंट है। बाईवैलेंट का मतलब क्या होता है आपको पता ही है सबको भैया। अगर मैं कहूँ 37.2 है तो बाईवैलेंट है तो मेटल का कितना होगा? मोनोवैलेंट। मोनो का कितना बाई बाईवैलेंट है, जस्ट क्या दिया इसने, तुल्यांक की बार दिया, सॉरी आपको इक्विवेलेंट वेट दिया है। तो मोलर मास क्या होगा भैया, एम एम क्या होगा इसका, वो टू इंटू thirty seven point two, तो ये हो जाएगा 74.4 ग्राम। तो देखिए mass of chlorine, mass of chlorine जो भी आपका मास ऑफ क्लोराइड जो है क्लोरीन का कितना होता है आपको पता ही है, 71 ग्राम होता है, ठीक है। तो molar mass of its, molar mass of its chloride क्या होगा भैया, 71 प्लस 74.4, अगर इसको ऐड करें तो 145.5 आएगा, 5 के अप्रोक्स आता है, लगभग फोर फाइव आता है, तो मैं इसको थर्ड ऑप्शन चूज कर सकता हूँ। क्लियर? तो ये हमारे पास तो कुल मिला के बाई वैलेंट दे रखा है आपका, तुल्यांक की बाहर है यानी इक्विवेलेंट वेट दे रखा है, बाई वैलेंट है, इक्विवेलेंट मतलब उसका मोलर मास कितना होगा डबल, और क्लोराइड है बाई वैलेंट होगा तो उसके साथ एम सी एल टू होगा, एम सी एल टू, तो आपको पता ही इसका तो गया 71 प्लस बाई वैलेंट है तो इसका 74.4 हो जाएगा। अगर मैं इसको ऐड करता हूँ तो आपको पता ही है कितना 145.4 आ जाएगा। जो हमारे पास अगर डायरेक्ट निकालना चाहो तो इस तरह भी कैलकुलेट कर सकते हैं।
नेक्स्ट है कि number of oxygen atom in a 4.4 gram of CO2। Oxygen atom देखें तो भैया आपको पता है one mole, one mole CO2 होता है, उसके अंदर टू मोल ऑफ ऑक्सीजन होते हैं। ये ऑक्सीजन यानी ऑक्सीजन होता है, आपको पता ही है, एक मोल CO2 में लेते हैं। ये कह रहा है 44 ग्राम, तो 44 ग्राम में कितने मोल होंगे भैया? 44 four upon 44, mass upon molar mass से निकाल लिए तो हमारे पास कितने मोल होंगे? 0.1 मोल होंगे। अब 0.1 मोल में कितने होंगे भैया? 1 मोल में 2 मोल है तो 0. मोल में 2.2 मोल होंगे भैया ऑक्सीजन। भाई 1 मोल के डबल हो गए 2 मोल, तो 0.1 के डबल हो जाएंगे 0.2 मोल। अब 0.2 मोल के अंदर भैया कितने परमाणु होंगे? तो देखिए भैया मोल इज इक्वल टू क्या होता है, एन अपॉन एन ए। तो कैलकुलेट कर लीजिए भैया, तो एन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा अपने पास, मोल इंटू एन ए, और मोल इंटू एन ए अगर मल्टीप्लाई करना हो तो पॉइंट टू तो मोल है, और आवोगाद्रो मल्टीप्लाई कर लो zero point two into ten to power twenty three, N A से मल्टीप्लाई कर लो ट्वेंटी थ्री हो गया, ट्वेंटी थ्री। अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूं तो one point two into ten to power twenty three आता है। तो इस तरह वन मोल सी ओ टू में टू मोल ऑक्सीजन होते हैं, तो पॉइंट फोर के अंदर मोल कितने होते हैं भैया, फोर पॉइंट फोर में मोल होते हैं जीरो पॉइंट वन, तो जीरो पॉइंट वन का क्या मिलेगा जीरो पॉइंट टू, और mole is equal to N upon N A होता है, एन से अपन क्या करेंगे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल निकल जाएगा अपने पास ऑक्सीजन, तो कितना आ जाएगा mole into N A, mole two mole है, मल्टीप्लाई कर दीजिए वन पॉइंट टू हो जाएगा, option number first. Clear. Barium carbonate में मोलों की संख्या जिनमें वन पॉइंट फाइव मोल ऑक्सीजन परमाणु होता है, यानी number of mole barium carbonate which contain one point, अब वही बात आ गई अपने पास, देखिए one mole B A carbonate contain contain three mole of oxygen, यानी थ्री मोल ऑक्सीजन की रिक्वायर होता है भैया। एक मोल अगर बेरियम कार्बोनेट लूंगा उसमें थ्री मोल क्या मिलेंगे अपन को, ऑक्सीजन मिलेंगे। तो ये कह रहा है कि वन पॉइंट फाइव मोल है भैया, 1.5 होगा तो भैया इसके अंदर बेरियम के नंबर ऑफ मोल कितने हो जाएंगे, 0.5। भाई अगर 1 के यहाँ 3 हो रहे हैं तो इसका हाफ करूंगा तो इसका भी तो हाफ होगा, तो 0.5 मोल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1। क्लियर। चलो नेक्स्ट है percentage of oxygen in H two S O four is, H two S O four में ऑक्सीजन की परसेंटेज कितनी है? तो आपको पता है कि ऑक्सीजन का 48 ग्राम होता है इसके अंदर, तो 48 H two S O four, 1 mole H two S O four का मास कितना होता है, 98। अब ये कह रहा है ऑक्सीजन का परसेंटेज निकालना है हमको, तो आपको भैया सीधा सा है कि यहाँ पे ऑक्सीजन का मास कितना है, एक का 16 होता है, 64 हो गया, तो 64 अपॉन 98 इंटू 100 निकल ली परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन। अगर इसको कैलकुलेट करते हैं हम तो लगभग लगभग अपने पास 65.3 आता है, 65.3 परसेंटेज आता है, option number third. Clear. Next question अपना 16, the number of mole KMnO4 required. तो देखिए आपको पता है KMnO4 equivalent, KMnO4 is equal to Fe C two O four, यानी फेरस ऑक्सलेट। इसमें फेरस देखिए फॉर्मूला अपने पास, ये 2 नहीं है, ध्यान रखना भैया, यहाँ पे फेरस ऑक्सलेट फॉर्मूला है अपने पास, फेरस ऑक्सलेट का फॉर्मूला अपने पास है F E C two O four होता है, ये 2 नहीं है यहाँ पे, चेक कर लेना, ठीक है। तो अपने पास फेरस ऑक्सलेट, तो इसका एन फैक्टर इंटू इसकी molarity N one, N factor इसका इंटू इसकी नॉर्मलिटी, अपने पास number of mole equal mole हो गए। आपको पता है एन फैक्टर एसिडिक मीडियम में एम एन ओ फोर होता है, अपने पास ये कर रहा है कि अम्लीय माध्यम में कर रहा है, तो अगर इसका कैलकुलेट करना है तो कितने रिक्वायरमेंट होगी, तो अपने पास इसके 3 एन फैक्टर होता है जबकि इसका 5 होता है, तो कितने रिक्वायरमेंट होगी, ये 1 मोल, तो इसके एन मोल कैलकुलेट करना है, तो अपने पास क्या हो जाएगा, N is equal to three by five, जो किसके इक्वल होता है 0.6 के, ऑप्शन नंबर 1। क्लियर। तो ऑक्सीलेट कंप्लीटली ऑक्सीडाइज कर रहा है, ध्यान रखना, कंप्लीटली लिखा हुआ है वो ध्यान रखना। सेकंड है अपने पास when the 100 M L of 1 M, तो सपोज करो इसकी molar N, N one V one is equal to N, N A O का निकालना है हमको, एन ए ओ की नॉर्मेलिटी क्या होगी भैया, N one V one is equal to N two V two निकालें हम। इधर ये सल्फ्यूरिक एसिड की नॉर्मेलिटी हो गई एच टू एस ओ फोर की, इधर एन ए ओ एच की हो गई। तो एन ए ओ एच का हंड्रेड एम एल वन एम, आपको पता है एम को एन में कन्वर्ट करते हैं तो उसके एन फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हैं। इसका एन फैक्टर वन है तो हमको एन या एम हो इक्वल होगा, तो एन हमारे पास हो गया वन इंटू इसका हो गया hundred M L is equal to इस एच टू एस ओ फोर की नॉर्मलिटी दे रखी है टेन एम टेन और वॉल्यूम दे रखा है अपने पास टेन एम एल, तो दोनों क्या हो जाएंगे हंड्रेड और हंड्रेड, तो that means दोनों न्यूट्रलाइज हो जाएंगे सेम कंसंट्रेशन, इसकी क्या हो गई नॉर्मेलिटी सेम हो गई, that means जो भी अपना पास होगा वो क्या होगा न्यूट्रल होगा, जो मॉलिक्यूल होगा वो क्या होगा न्यूट्रल। बस यहाँ कंडीशन ध्यान रखना है, यहाँ एम लिया हुआ है, आपको पता है एन ए ओ एच का एन इज इक्वल टू क्या होता है एम इंटू एन फैक्टर, और एन फैक्टर इसका क्या होता है एन ए ओ एच का वन, तो वन से मल्टीप्लाई करें तो एन हो या एम हो इक्वली ही होता है, ये आपको स्पेशली ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर फोर। फिर आता है one litre of gas at S T P weight one point one six can the possible is. S T P पे वन लीटर गैस का है तो अपने पास क्या पूछा गैस का भार इतना देर का संभव हो सकता है, अपन को मोलर मास निकालना है तो भैया W upon molar mass is equal to अपने पास वॉल्यूम होता है एस टी पी पे V upon twenty two point four निकाल सकते हैं मोल। एस टी पी पे मोल इज इक्वल टू क्या होता है वॉल्यूम अपॉन twenty two point four. Weight अपना दे रखा है one point one six upon M M हमको कैलकुलेट करना है इज इक्वल टू वॉल्यूम अपन को दे रखा है वन लीटर ट्वेंटी टू पॉइंट फोर हो गया। अगर इनको सोल्व करें हमारे पास तो M M is equal to क्या आएगा भैया one point one six into twenty two point four, जिसको अगर सोल्व करें तो अप्रोक्स twenty five point nine eight आता है, जो इक्वल होता है ट्वेंटी सिक्स के। तो इसमें मोलर मास देखें तो ट्वेंटी सिक्स होता है इसका, इसका मोलर मास देखें तो ट्वेल्व ही हो गया, सिक्सटीन तो ट्वेंटी एट हो गया, इसका थर्टी टू होता है और इसका सिक्सटीन होता है। हमारे पास ऑप्शन नंबर वन। वही बात आ गई अपने पास, इसका क्लियर देखें तो अगर ऑप्शन के बाद अगर बात करें हमारे पास four point, four point three zero four का सार्थक अंक है, तो अपने पास क्या होने कि हमने कहा एक से ज़्यादा जब भी होता है वैल्यू तो उसके चाहे लेफ्ट साइड हो चाहे राइट साइड हो उसका जीरो होंगे, वो सिग्निफिकेंट नंबर में आएंगे, यानी ऑप्शन नंबर वन। सिग्निफिकेंट नंबर कितने हो जाएंगे इसके फोर हो जाएंगे।
देखिए ये कह रहा है कि number of mole solute present in four litre solution of molarity is point two mole. सीधा साख है, दो मोल अगर एक लीटर में है तो चार मोल में कितने होंगे भैया, पॉइंट एट हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन, देखिए ये कह रहा है fifty six gram iron eight gram oxygen के साथ रिएक्ट करके एफ ई टू बनाता है। तो ये कह रहा है कि excess reagent remaining after the reaction. तो देखिए F E plus O two reaction हमारे पास ये है टू एफ ई ओ। आपको पता है कि अगर टू मोल ये लेता हूं तो वन मोल ये बनेंगे और टू मोल ये, वन टू मोल लेंगे तो वन मोल ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। ये कह रहा है कि मैं एट ग्राम ले लूं तो एट ग्राम में कितने मोल होंगे भैया, थर्टी टू से डिवाइड कर दो तो आएगा जीरो पॉइंट टू फाइव। तो आपको पता है कि वन मोल लेता हूं तो टू मोल की रिक्वायरमेंट, तो टू ट्वेंटी फाइव मोल लूंगा तो ये कितने मोल चाहिए मेरे को, फिफ्टी मोल। अब हमारे पास ले कितने रखा है, फिफ्टी सिक्स ग्राम ले रखा है। फिफ्टी सिक्स ग्राम का मतलब वन मोल, तो हमको रिक्वायरमेंट तो कितनी है, फाइव जीरो मोल की, तो कितने रिमेनिंग हो गए, हाफ मोल। और हाफ मोल आपको पता है हाफ मोल में कितने ग्राम होते हैं, ट्वेंटी एट ग्राम, सेकेंड ऑप्शन। समझ में आया क्या कहना चाह रहा है भाई? आपके पास वन मोल के लिए टू मोल की रिक्वायरमेंट है, एट ग्राम की ले रहा है ये, तो इसका मतलब ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव ग्राम ले रहा है, पॉइंट सॉरी पॉइंट टू फाइव मोल ले रहा है, यानी वन फोर्थ मोल, एक बटा चार मोल यूज ले रहा है। तो एक बटा चार मोल के लिए मेरे को ये कितना मोल चाहिए भैया, ये कितना मोल चाहिए, आधा मोल चाहिए, और आधे मोल का द्रव्यमान कितना होता है, अट्ठाईस ग्राम, ये लो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, I two is produce the reaction, यानी मैं अगर reaction of the per mole of the, अगर इस रिएक्शन को देखिए two C U C L two plus four K I, इस रिएक्शन में अगर मैं दो मोल इसके लेता हूं तो मेरे पास एक मोल मिलता है, यानी दो मोल लूंगा तो एक मोल मेरे को क्या मिलेगा, ये मिलेगा। तो ये कह रहा है कि निम्न अभिक्रिया में सी टू के इतने मोल ले रहा हूं, तो भैया zero point four three two mole ले रहा है, जीरो पॉइंट फोर थ्री मोल लेगा तो भैया आई अभिक्रिया द्वारा आई टू उपस्थित होती है, आई टू का अणु कितने होंगे, उसके आई टू के कितने मोल मिलेंगे। तो सिंपल सी बात है भैया, अपने पास दो मोल के लेंगे हमारे पास वन मोल मिलेगा, तो इसके मोल का इसका आधा मिल जाएगा, वो कितना होगा पॉइंट, इसका डिवाइडेड बाय टू कर दो तो क्या हो जाएगा थर्टी टू यानी फोर वन सिक्स हो गया। अब टू, अब कहता है कि वन इस मोल में कितने अणु पूछा आपको, तो इसको एन ए से मल्टीप्लाई कर दो, Na से मल्टीप्लाई कर दो। तो अगर मल्टीप्लाई करें हमारे पास तो कौन सा निकलेगा, कैलकुलेट कर लीजिए इसको। क्लियर? तो अगर कैलकुलेट करें हम इसको कितना आएगा अपने पास, 22 पॉइंट यानी लगभग आएगा 1.28 into ten to power twenty three. N A क्या होता है, सिक्स सिक्स से मल्टीप्लाई कर लो तो अपने पास ऑप्शन आ जाएगा थर्ड, ऑप्शन नंबर थर्ड। भाई ये तो होगा टू मोल के लिए मेरे को वन मोल मिल रहा है, तो पॉइंट थ्री मोल के लिए कितना मिलेगा, हाफ हो जाएगा। और वन मोल में के अंदर कितने मॉलिक्यूल होते हैं, एन ए से मल्टीप्लाई कर दो। क्लियर? ये कहता है गुणित अनुपात का नियम आपको पता है, law of multiplication first option हो जाएगा। लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन में एक ही कार्बन अलग अलग कार्बन दो या दो से अधिक यौगिक बनाता है, मल्टीपल में होगा, मल्टीपल में रिएक्शन करता है, तो अपने पास ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। ठीक है, चलिए भैया ये अपने पास है act as a oxidising agent. तो देखिए इस रिएक्शन में आपको पता है इस क्रोमियम का plus seven, plus seven oxidation state होता है, हाइड्रोजन का प्लस वन होता है। इसमें भी क्या होगा, देखिए पहले इसका, सॉरी इसका पहले इसके रिएक्शन लिख लेते हैं हम यहाँ पे बड़े, two C R O four two minus plus H plus is equal to C R two O seven two minus plus H two O. अब देखिए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो खुद का रिडक्शन करता हो। देखिए इसका कितना होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लीजिए, x plus four minus two is equal to two minus, तो x minus eight is equal to minus two, x is equal to minus two plus eight, तो x is equal to क्या हो जाएगी, प्लस के सिक्स, तो इसका ऑक्सीडेशन प्लस सिक्स है। इधर आ जाओ तो इसका भी प्लस सिक्स है, यानी कोई चेंज नहीं हो रहा है इसमें। यहाँ से यहाँ जब आते हैं तो कोई रिएक्शन चेंज नहीं हो रहा, यानी न तो H plus ion है क्योंकि उसके अंदर भी प्लस वन है, इधर भी प्लस वन है, कोई चेंज नहीं हो रहा। सी आर ओ फोर में भी कोई चेंज नहीं हो रहा, इसमें भी कोई चेंज नहीं हो रहा, सी आर टू प्लस है ही नहीं पहले बात, तो हमारा none of these, fourth option अपने पास होता है। नेक्स्ट स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग, आपको पता है कि जो फर्स्ट ग्रुप एल्कली मेटल्स होते हैं, एल्कली मेटल्स जो होते हैं मोर रिड्यूसिंग होते हैं, यानी ऑप्शन अपने पास सोडियम। ये इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है जिसके अकॉर्डिंग आपको देखना है।
सेकंड है अपने पास oxidation state of sulphur in S eight H two O five. S eight की बात करें तो आपको पता ही है एस एट में जीरो होता है oxidation state. S two F two के अंदर अगर बात करें तो एफ एस एस और F plus one plus one ये स्ट्रक्चर होती है, ये माइनस वन ये माइनस वन। और एच टू एस में आपको पता ही है सल्फर का टू माइनस होता है, तो हमारे पास क्या हो गया जीरो प्लस वन और टू माइनस, फर्स्ट ऑप्शन। कहता है निम्नलिखित स्पीच में परमाणु का ऑक्सीकरण अंक प्लस सिक्स कौन सा है, यानी ऑक्सीडेशन स्टेट इज प्लस सिक्स, इसमें प्लस सिक्स किसमें होगा नहीं, कैलकुलेट कर लीजिए भैया। अगर इसका कैलकुलेट करें प्लस सेवन होता है, इसकी बात करें तो प्लस थ्री होता है, इसकी बात करें तो प्लस फोर होगा, और इसमें बात करें तो प्लस सिक्स होगा, यानी फोर्थ ऑप्शन। यानी ऑक्सीडेशन स्टेट का है, कंसेप्चुअल है, कैलकुलेट कर सकते हैं, आपको निकालना आता है आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं। नेक्स्ट आपको ए बी सी दे रखा है, देखिए ए बी और सी दे रखे हैं, इनके मानक अपचयन विभव यानी एस आर पी की वैल्यू दे रखी है आपके पास 0.68 और minus G two point five four volt और minus zero point five zero volt. आपको पता है जिसका जितना ज़्यादा नेगेटिव एस आर पी होता है वो उतना ज़्यादा रिड्यूसिंग एजेंट होता है। रिड्यूसिंग एजेंट की अगर प्रॉपर्टी की बात करें तो रिड्यूसिंग एजेंट सबसे ज़्यादा बी का हो गया, फिर सी का हो गया और फिर ए का हो गया। बट जो जितना ज़्यादा रिड्यूस होता है वो उतना ही कम अपचयित भी तो होता है। बाय रिडक्शन जितना ज़्यादा रिड्यूसिंग एजेंट होता है उसका कम उतना ही अपचयन होता है। यहाँ पूछा है कि रिडक्शन का पूछा है कि what is the order of reduction, यानी रिड्यूसिंग एजेंट नहीं पूछा है, रिडक्शन का पूछा है, तो इसका अपोजिट हो जाएगा बी सबसे कम, फिर सी, फिर A, option number second. Confuse मत होना, यहाँ पे रिडक्शन पूछा है ना कि रिड्यूसिंग एजेंट एंड रिडक्टेंट नहीं पूछा है। नेक्स्ट अपने पास है ये रिएक्शन दे रखी है अपने पास F E plus three O two two gives F E three plus plus O two two minus, यानी यहां से एफ ई का ऑक्सीडेशन जीरो है, ये भी जीरो है, यहाँ थ्री प्लस है और यहाँ टू ओ टू का माइनस वन है, ओ टू का माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट है। ठीक है, तो देखिए यहां से यहां हो रहा है, इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है और ओ टू जीरो से माइनस हो रहा है तो रिडक्शन हो रहा है। अब ये कह रहा है यह एक रेडॉक्स अभिक्रिया है, निम्न में से सही नहीं है, नॉट करेक्ट पूछा आपसे। नॉट करेक्ट का मतलब सही, यह रेडॉक्स अभिक्रिया है भैया, करेक्ट है ये। मेटालिक आयन इज रिडक्टेंट, धात्विक लोहा एक अपचायक है, अगर जिसका ऑक्सीकरण होता है वो अपचायक हो गया ना, रिडक्टेंट हो गया, ये रिड्यूसिंग एजेंट हो गया, और ये अपने पास ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया, तो ये भी सही है। O2 एक ऑक्सीडाइजिंग है, होता है। धात्विक लोहे का Fe3 plus में अपचयन, यानी metallic iron is reduce to Fe3, reduce नहीं होता, ये ऑक्सीडाइज होता है, यहाँ से यहाँ से यहाँ ऑक्सीडाइज होता है, यानी फोर्थ ऑप्शन अपना गलत है, ये गलत हो जाएगा। तो अपने पास थ्री ऑप्शन सही है, तो गलत का पूछा है अपने को, तो ध्यान रखना है। इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करना है, ये करा है H three A S O three में, तो इसका क्या हो जाएगा three into plus one plus x minus plus आ जाएगा थ्री इंटू माइनस दो is equal to zero, तो three plus x minus six is equal to zero, तो x minus three is equal to zero, तो x is equal to क्या हो जाता है प्लस के three, option number three oxidation state है। निम्न रिएक्शन में देखिए कौन सी होती है, सी एल ओ माइनस से बन रहा है C L O three minus plus C L minus, ये तो बैलेंस कर लेना इसको, थ्री ये है। तो देखिए अगर सी एल ओ में के अंदर इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करें अपन, सी एल ओ के अंदर आपको पता है इसका x मान लीजिए plus minus two is equal to minus one, तो क्या हो जाएगा x minus two is equal to minus one, तो प्लस वन हो गया इसका ऑक्सीडेशन स्टेट। ठीक है, इधर बात करें तीन तीन छः प्लस पाँच हो गया और इधर माइनस वन हो गया। तो देखिए यहाँ से सी एल की ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ भी रही है और सी एल की ऑक्सीडेशन स्टेट घट भी रही है। That means एक ही एटम का ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और रिडक्शन भी हो रहा है, तो सब उसको कहते हैं डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन, यानी असमानुपातन अभिक्रिया। ऐसी रेडॉक्स अभिक्रिया, रेडॉक्स रिएक्शन जिसमें एक ही परमाणु का अपचयन भी हो रहा है और ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और रिडक्शन भी हो रहा है, तो ये असमानुपातन यानी डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में अपने पास अभिक्रिया दे रखी है अपने पास H two S plus S O two is equal to two H two O plus three carbon three sulphur. ये कह रहा है सत्य कथन पूछना है, तो ये टू माइनस है, यहाँ फोर प्लस है और यहाँ जीरो है। तो देखिए फोर प्लस से जीरो हो रहा है और टू माइनस से भी जीरो हो रहा है। That means four plus से जीरो होना का मतलब ऑक्सीकरण अंक में कमी हो कमी हो रही है, कमी को हम कहते हैं रिडक्शन। और माइनस टू से जीरो हो रहा है, बढ़ रही है ऑक्सीडेशन, तो हम इसको कहेंगे ऑक्सीडेशन। और जिसका ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो हमारे पास होता है रिड्यूसिंग एजेंट, और जिसका ऑक्सीडेशन हो, रिडक्शन हो रहा है वो हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अब स्टेटमेंट देख लिए, H two S is a oxidant, यानी एच टू एस एक ऑक्सीकारक है। क्या ऑक्सीकारक है?
तो सत्य कथन पूछा है, H2S एक ऑक्सीकारक है, ऑक्सीकारक नहीं है भैया, H2S एक क्या है, रिडक्टेंट है, रिडक्टेंट है। सेकंड है SO2 is reduce, SO2 का अपचयन होता है, यानी SO2 का क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है, सही है। SO2 एक अपचायक है, अपचायक नहीं है भैया, ऑक्सीकारक है। SO2 जे रिडक्टेंट नहीं है, ऑक्सीडेंट है भैया। और ऑल ऑफ अबव ट्रू नहीं है, तो अपने पास सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। SO2 का अपचयन होता है, मतलब SO2 का क्या हो रहा है यहाँ पे, अपचयन होता है भैया, रिडक्शन रिडक्शन हो रहा है। नेक्स्ट ये रिएक्शन है हमारे पास I two plus five C L two में तुल्यांक की बार पूछा है अपने किसका, आई टू का, आई का तुल्यांक की बार H I O three plus ten S C L. तो देखिए इधर आई टू जीरो है, इधर आई टू कितना है, टू है, बैलेंस करें इसको, प्लस फाइव में है, तो कितना चेंज होगा भैया, प्लस फाइव में एक आयोडीन प्लस फाइव में करता है, यहाँ टू आयोडीन है तो कितने जाएंगे, टेन इलेक्ट्रॉन, टेन। तो इक्विवेलेंट वेट क्या होता है भैया आपका, एम अपॉन एन फैक्टर, तो एन फैक्टर कितना है भैया टेन, तो यहाँ टेन प्लस फाइव मत करना, अपने पास ऑप्शन नंबर फाइव फोर, तो एन फैक्टर से डिवाइड करना है, एन फैक्टर टेन का डिफरेंस आ रहा है इसमें। नेक्स्ट है दी गई संतुलित के लिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी, number of electron electron of balancing the given reaction. तो देखिए कितने रिक्वायरमेंट होती है, NO two minus plus four H plus plus electron, कितने इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है, तो two H two O plus N O. तो सीधा सा कि यहाँ पे देखिए फोर एच माइनस वन और फोर एच प्लस है, तो थ्री प्लस है, तो अगर मैं यहाँ थ्री इलेक्ट्रॉन ऐड कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। या सीधा देखो तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, प्लस फाइव, और इधर ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, प्लस टू, तो बैलेंस करना है तो मेरे को यहाँ थ्री इलेक्ट्रॉन ऐड करना पड़ेगा, तो हमारे पास कितने आ जाएंगे, थ्री इलेक्ट्रॉन। वैसे भी कैलकुलेट कर सकते हो आप। ये करा है कि वन मोल आपको कहता है कि what weight of F E S O four oxidize by two hundred M L of one M K M N O four solution in acidic medium. Weight of दे रखा है आपको, वेट दे रखा है, कैसे कैलकुलेट करेंगे भैया, तो देखिए N factor normality into N factor of K M N O four, K M N O four दोनों को इक्वल रख दीजिए भैया, equivalent weight of K M N O four upon equivalent weight of ferrous sulphate दोनों का रख लीजिए N into N F concentration हो जाएगी। तो देखिए इसकी concentration M one V one into N factor, इसकी एन कंसंट्रेशन और एन फैक्टर। अब ये कह रहा है कि वाट वेट ऑफ यानी 200 ले रखा है ऑक्सीडेशन, तो देखिए वन एम एल है, वन एन का सॉल्यूशन है भाई, मैं यहाँ नॉर्मेलिटी में ले लूँ तो भैया ये भैया नॉर्मेलिटी में ले लीजिए, के एम एन ओ फोर का है इधर, अगर मैं नॉर्मेलिटी में ले रहा हूँ तो N into N factor normality use ले लीजिए। अब देखिए वन एन दे रखा है तो एन वन वी वन हो गया, तो वन इंटू टू हंड्रेड का दे रखा है अपने पास two hundred M L, litre में चेंज कर लीजिए, वन थाउजेंड ये लीटर हो जाएगा, into N factor is equal to क्या हो जाएगा एन टू इंटू इसमें एन फैक्टर क्या होता है वन होता है, के एम एन ओ फोर। अगर देखिए तो देखिए एफ ई एस ओ फोर होता है वो टू प्लस में है, तो ऑक्सीडाइज होके किस में जाएगा थ्री प्लस में, तो इसके लिए एन फैक्टर कितना होगा वन। ठीक है, अब यहाँ से एन टू कैलकुलेट कर लीजिए भैया, N two is equal to approx आएगा जीरो पॉइंट टू मोल। ठीक है, अब देखिए ये कह रहा है कि जीरो पॉइंट टू मोल के लिए फेरस सल्फेट जो होता है F E S O four, zero point two mole के लिए फेरस सल्फेट रिक्वायर, तो वन मोल के लिए आपको पता है वन फिफ्टी टू ग्राम की रिक्वायरमेंट होती है, जो जीरो पॉइंट टू मोल के लिए कितना रिक्वायरमेंट होगी भैया zero point two into one fifty six gram, जो कि अपने पास होता है लगभग thirty four gram, thirty point four gram. यानी सीधा सीधा इसका कैलकुलेट करना है अपने को भैया, इसका मोल कैलकुलेट करना है, यानी इसकी कंसंट्रेशन कैलकुलेट करनी है, तो अपने पास क्या हो जाएगा टू पॉइंट टू फाइव मोल। ये करा है वेट बाई वेट दे रखा है अपने को ट्वेंटी टू परसेंट, तो ट्वेंटी टू ग्राम तो हमारे पास क्या हो गया एन ए ओ एच, और हंड्रेड ग्राम हमारे पास क्या हो गया सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में ट्वेंटी परसेंट परसेंट है, इसका मतलब यही तो वैल्यू है, इसका मतलब क्या है ट्वेंटी परसेंट एन ए ओ एच ही तो होता है। ट्वेंटी परसेंट एन ए ओ एच का मतलब क्या होता है ट्वेंटी ग्राम एन ए ओ एच है और एटी ग्राम वाटर है, तो दोनों का सॉल्यूशन का मास तो गया इतना, तो अपने को मोलरिटी निकालनी है, तो मोलरिटी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा ट्वेंटी upon molar mass होता है 40 into mass of solution, sorry mass दे रखा है तो इसको किसमें कन्वर्ट कर दो भैया, डेंसिटी से। D is equal to M upon V होता है, तो वी को इधर लिया तो V is equal to M upon density. M अपना पास 100 है, डेंसिटी अपने को 2 दे रखी है, तो इसको 2 से ये 2 बाई 2 इंटू 1000। अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो 2 ऊपर चला जाएगा, तो 200 अपॉन 40 इंटू 100 इंटू 1000, 1 2 3 1 2 3, तो 4 हो गया। तो 200 अपॉन 4 तो लगभग किसके इक्वल होगा अपने पास, 200 सॉरी 20 होगा। देखो ये ऊपर गया ना, सॉरी इसको सॉल्व करने में देखिए इसको 100 बाई टू कर दिया, यहाँ इसको इजी गोइंग कर लीजिए भैया, 2 ऊपर गया तो 40 हो गया, 40 अपॉन 40 इंटू 100 इंटू 1000, तो 2 से तो 2 ये कट गया, 1 से 1 ये कट गया, 40 बाई 4 जो कि किसके इक्वल होता है, 10 एम के। Second option clear. Molarity होती है आपके पास, पता ही है मोलरिटी क्या होती है भैया, M is equal to W upon M M molar mass into V M L into one thousand. ये हमारे पास मोलरिटी का फॉर्मूला होता है। वन के जी इलेक्ट्रॉन के मोल आपको पता है, number of mole present in one K G electron. One K G जो इलेक्ट्रॉन होता है, मैं कहूँ 1 मोल इलेक्ट्रॉन जो होते हैं, मैं कहूँ 1 मोल इलेक्ट्रॉन जो होते हैं उसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, आवोगाद्रो नंबर 20.23। तो मैं कहूँ कि 1 इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है भैया, आपको पता है 9.1 point one into ten to power minus thirty one K G. तो भैया 1 मोल इलेक्ट्रॉन का मास, मास क्या होगा, इनको मल्टीप्लाई कीजिए 9.1 point one into ten to power minus thirty one into six point zero two into ten to power twenty three. ठीक है, तो ये करा है कि मोलों की संख्या पूछी है, नंबर ऑफ मोल पूछा है, तो मोल इज इक्वल टू क्या होता है, Mass upon M M, mass दे रखा है वन के जी और इसका मास वन मोल इलेक्ट्रॉन का मास मोलर मास होता है वो into ten to power twenty minus thirty one into six point zero two into ten to power twenty three. तो ऑप्शन नंबर सेकंड, यहाँ सेवन है भैया देख लेना, या सिक्स पॉइंट जीरो टू होता है, ठीक है। तो ऑप्शन यही लग रहा है हमारे पास, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट है how many mole of residue obtain the strongly heated 2.76 gram of Ag2CO3, यानी सिल्वर कार्बोनेट को हीट करें हम तो अपने पास रिएक्शन देखो ये होती है Ag2CO3 two gives 2Ag plus CO2। तो भैया अगर मैं इसका मोलर मास निकालता हूँ तो वन मोल से टू मोल मिलते हैं हमेशा, ध्यान रखो। तो ये कह रहा है कि वन मोल में आपको पता है कितना होता है लगभग, इसका कैलकुलेट कर लीजिए, Ag का 108 होता है, टू Ag है तो 108 यानी 216 हो गया, कार्बन का 12 होता है और 48 इसका होता है। अगर कैलकुलेट करता हूं तो लगभग अपना आ जाता है 276। कैलकुलेट कीजिए 6 1 7 276 ग्राम अगर मैं लेता हूं तो मेरे को ये मिलता है लगभग 216 ग्राम, 216 ग्राम मिलता है। अब ये करा है कि 2.73 में करूंगा तो 2.76 ग्राम लूंगा, तो यहाँ पॉइंट लगाया तो भैया यहाँ भी तो मिलेगा इतना ही, क्योंकि इक्वल मोल मिल डब इसका हो गया ना भाई। यहाँ पे कितना हम ले रहे हैं 270 ग्राम, क्योंकि वन मोल के अंदर अपने पास कितने होते हैं टू एजी होते हैं, तो हमारे पास क्या मिलेगा 260 gram, option number 270 gram. Next question कहता है एक कार्बन का वास्तविक द्रव्यमान कितना होता है, एक्चुअल मास ऑफ, हाँ तो आपको पता है मा, molar mass upon N A gram होता है भैया, एक परमाणु का, एक एटम का, क्योंकि एक मोल के अंदर अपने आवोगाद्रो नंबर जितने मोल कार्बन होते हैं तो वन का कितना होगा ट्वेल्व, वन एक कार्बन का ट्वेल्व होता है तो एन ए से डिवाइड कर दो, ऑप्शन नंबर वन।
देखिए कोई x है और y है, x कह रहा है सिक्सटी परसेंट है और y कह रहा है फोर्टी परसेंट है, फोर्टी परसेंट मतलब अगर हंड्रेड परसेंट हुआ तो ये तो हो गया सिक्सटी ग्राम और ये हो गया फोर्टी ग्राम, यानी इसका मास क्या हो गया ये। अब ये मोलर मास दे रखा है कि y का दे रखा है सिक्सटी और x का दे रखा है फोर्टी, तो अपॉन फोर्टी अपॉन सिक्सटी सॉल्व कर लीजिए भैया, थ्री बाई टू ये मिलेगा टू बाई थ्री, इसको सॉल्व करेंगे सिक्स से मल्टीप्लाई कीजिए तो यह आ जाएगा थ्री नाइन और यह आ जाएगा फोर, तो x nine y four, option number four, क्योंकि आपको निकालना है मास अपॉन मोलर मास, तो मोलर मास अपन को दे रखा है, एटॉमिक मास दे रखा है, तो उसे डिवाइड कर दिया तो अपने पास कितने हो गए, मोल निकल गए, मोल के हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। फोर्थ ऑप्शन अपना होता है। वन ग्राम में कितने इलेक्ट्रॉन, देखिए मीथेन होता है सी एच फोर, ये करा है कि how many electron present in one point six gram, C H four में आपके टोटल टेन इलेक्ट्रॉन होते हैं, कार्बन में सिक्स, हाइड्रोजन में फोर, टोटल कितने हो गए टेन ग्राम। तो अगर मैं कहूँ वन पॉइंट सिक्स ग्राम लिया तो कितने मोल हो गए इसके भैया, अपॉन सिक्सटीन ग्राम पॉइंट जीरो मोल, और पॉइंट, पॉइंट वन मोल में मीथेन के जो मॉलिक्यूल होते हैं वो होता है mole into N A, N A क्या हो जाएगा zero point one into N A, और एक मोल में आपको पता है टेन इलेक्ट्रॉन है तो टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या हो जाएगा six point zero two into ten to power twenty three, second option. ठीक है, सी एच फोर हो गया, पॉइंट वन मोल निकले, मोल निकाल लीजिए, वन मोल के अंदर एन ए मॉलिक्यूल होते हैं, एक सी एच फोर में अपने पास टेन इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो एन ए में कितने होंगे, टेन से मल्टीप्लाई कर दो और उसके मोल से मल्टीप्लाई कर दो। ये करा है कि correct molecular formula of the molecule is compound दे रखा है आपको, यानी उसका इंपेरिकल फार्मूला है, तो आपको पता है इंपेरिकल फार्मूला ही है तो उसका इंपेरिकल मास क्या होगा भैया, निकाल लीजिए, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, टू प्लस सिक्सटीन कितना होगा, ट्वेंटी सिक्स, फोर्टी टू हो जाएगा लगभग, सॉरी ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, छः सात आठ आठ चार, अगर मैं इनका टोटल कर देता हूँ तो अपने पास ट्वेंटी फोर, टू और सिक्सटीन, 42 हो गया। तो हमारे पास एन क्या होता है, molar mass upon empirical mass. Molar mass 168 है, इंपेरिकल मास 142 है, तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी 4। तो हमारे पास C2H2O को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो C8H8O4, third option. The volume occupied by 4.4 gram at STP। आपको पता है कि 1 मोल जो होता है वो 44 ग्राम होता है और 1 मोल ही 22.4 ग्राम लेता है। तो अगर ये 4.4 ग्राम लूंगा तो ये हमारे पास 2.24 लीटर हो जाएगा। Option number 2। 1 mole CO2 जो होता है उसके अंदर 44 ग्राम होते हैं, तो उसके 1 मोल के अंदर इतना लीटर क्या होगा, उसका वॉल्यूम होगा। तो 4.4 लूंगा तो 2.24 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना 44, इसमें देखिए एक कंपाउंड 8% दे रखा आपको, ये कह रहा है कि भैया 8% सल्फर है। तो देखिए मैं कहूँ 8% का मतलब क्या होता है, 100, अगर 100 ग्राम कोई मॉलिक्यूल है उसमें 8 ग्राम किसका है, सल्फर, ये तो है। तो हम कह सकते हैं सिंपल सी कि 8 ग्राम sulphur present in 100 ग्राम। तो 1 ग्राम कब होगा, 100 बाई 8, और 32 ग्राम के लिए कितना होगा, इंटू 32। सोल्व कीजिए भैया इसको, 400, तो अपने पास 400 आ जाएगा। 400 हो गया, 8% है तो 32 के हिसाब से क्या हो गया, 8 हो गया। नेक्स्ट है अपने पास एक रिएक्शन है कि 1 gram magnesium burn a close vessels is containing 0.5 gram of O2, which reactant is limiting reagent, how much the excess of reactant to left, in excess of amount जो लेफ्ट रिएक्टेंट में बचता कितना है मैग्नीशियम। तो रिएक्शन देखिए, रिएक्शन से आपको आएगा कि Mg प्लस O2 मिलके क्या बनाते हैं, MgO। दो मैग्नीशियम लेंगे यहाँ पे, दो मैग्नीशियम हमने ले लिए। तो देखिए ये करा है, अगर 48 ग्राम अगर मैं लूंगा तो मेरे को 32 ग्राम क्या लेना पड़ेगा, ऑक्सीजन लेना पड़ेगा। बट ये कह रहा है कि अगर मैं बात करूं, बट हमारे पास इसके मोल कितने निकालेंगे, देखो अगर मोल कैलकुलेट करना है तो कितना आएगा, तो वन ग्राम के लिए मेरे को कितना होगा भैया, 32.48, इसको सोल्व कीजिए तो 0.66 ग्राम है, इतना होगा। अगर वन ग्राम लूंगा तो मेरे को इतना ग्राम लेना पड़ेगा, यानी हमारे पास, बट अपन को गिवन क्या है, बट गिवन हमारे पास 0.5 मोल है, तो मैं कहूं 0.5 gram O2 can burn, burn 48 upon 32 into 0.5, तो मैं इसको ले सकता हूँ 0.75, इतना बर्न करेंगे। तो अपने पास देखो चाहिए तो इतना, बट है अपने पास क्या है 0.5, तो वन ग्राम ले रहा हूँ ना मैग्नीशियम, तो वन ग्राम के लिए इस रिएक्शन में वन ग्राम अगर Mg है तो इसके लिए हमारे पास 0.6 ग्राम O2 चाहिए, बट ले क्या रहे हैं अपन 0.5, तो लिमिटिंग रिएजेंट तो हमारा क्या हो गया ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन एक सीमांत अभिकर्मक है। अब बट हमारे पास 75% है तो बचा कितना 0.25 ग्राम, आदि के बच गया ऑप्शन वन। भाई ये तो हमारे पास होगा ही मैग्नीशियम सीमांत अभिकर्मक, ये तो होगा ही नहीं। तो हमारे पास तीनों ऑप्शन में O2 एक सीमांत अभिकर्मक है, तो सीधा कैलकुलेट कर सकते हो, या अगर सिंपल तरीके से अगर बात करना चाहो तो भैया सीधा सा है, मैग्नीशियम है, O2 है और MgO है, तो सिंपल सी बात है एक मोल लेंगे तो टू मोल इसके टू मोल इसके बनेंगे। यहाँ मोल की बात करें तो मोल का द्रव्यमान कितना हो गया यहाँ पे 32 से डिवाइड कर दो और इसको 48 से डिवाइड कर, भाई मैग्नीशियम का कितना होता है 27, तो उससे कैलकुलेट कर सकते हैं हम आप पे। तो सिंपल सी बात है कि अगर ये वन ग्राम लूंगा तो मेरे को ये ऑब्वियसली 0.6 ग्राम की रिक्वायरमेंट है, बट हमारे पास क्या है 0.5 ही तो है, तो 0.5 के हिसाब से ये हमारे पास क्या हो गया L R limiting reagent, option one. Next है चार ग्राम हाइड्रोजन व चार ग्राम ऑक्सीजन को ज्वलन करते हैं तो हमारे पास जल का भार क्या होगा, यानी चार ग्राम ऑक्सीजन यानी H two plus O two is equal to two H two O, ये है। बैलेंस कर लो इक्वेशन को। ये ये कराया कि अगर फोर ग्राम ये ले लूं मैं तो फोर ग्राम भी ये ले लूं हूं तो मेरे पास इसका कितना मिलेगा। तो अगर मैं जनरल रिएक्शन की बात करता हूं तो देखिए 46, सिंपल सी बात है, अगर मैं फोर ग्राम ये लेता हूं तो मेरे को 32 ग्राम की रिक्वायरमेंट होती है। अगर देखो फोर ग्राम अगर मैं हाइड्रोजन लेता हूं फोर ग्राम अगर ये लेता हूं तो मेरे को थर्टी टू ग्राम की रिक्वायरमेंट होगी, तो मेरे को यहाँ पे क्या मिलेगा, थर्टी सिक्स ग्राम मिलेगा। ये एक जनरल ये है, four gram hydrogen, thirty two gram oxygen, thirty six gram water. अब ये कह रहा है कि ये तो मैं फोर ग्राम ले रहा हूं, बट ये भी फोर ग्राम ले रहा हूं, तो मैं क्या कहूंगा, फोर ग्राम के लिए अपने पास थर्टी टू है, तो वन ग्राम के लिए क्या होगा भैया, थर्टी टू बाई फोर, यानी हमको चाहिए thirty two by four, thirty two by four. तो फोर ग्राम ऑक्सीजन के लिए क्या होगा अपने पास, thirty two by four into four is equal to thirty two gram, ये हो गया। बट अपने को फोर ग्राम ऑक्सीजन दे रखा है, ओ टू दे रखा है, फोर ग्राम ऑक्सी ओ टू गिवन है, तो हम क्या कहेंगे, तो अपने पास थर्टी टू ग्राम चाहिए, है कितना, फोर ग्राम, तो ये तो हो गया अपना एल आर लिमिटिंग रिएजेंट। अब क्या कहेंगे, four gram O two will be produce कितना होगा, four into thirty six upon thirty two, अगर सोल्व करेंगे फोर पॉइंट फाइव ग्राम आएगा, थर्ड ऑप्शन। इसका सीधा तरीका अगर बताना चाहूँ आपको लैंग्वेज में तो सिंपल सा है, H two plus O two is equal to two H two O, ये टू है तो हमारे पास ये फोर ग्राम है और ये फोर ग्राम है, तो इसके मोल बदल लिए, four by four, four by thirty two, four का वन हो गया, इसका थर्टी टू लगभग आपके आ जाएगा वन बाई एट, इसको मैं ले सकता हूँ अप्रोक्स जो भी है, इसको कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए इंटू टू, तो ये तो टू हो जाएगा, ये वन बाई एट हो जाएगा। और इसको बनेंगे कितने, वन बाई एट को अगर मल्टीप्लाई कर दीजिए one by eight into two, तो कितना जाएगा one by four, one by fourth का मतलब लगभग पॉइंट टू फाइव, ये तो इसके मोल हो गए पॉइंट टू फाइव मोल। अब इस मोल में के अंदर अगर देखें तो कितने एच टू होंगे, लगभग फोर पॉइंट फाइव ग्राम होगा। ये ऐसे लिमिटिंग रिएजेंट से अपन कैलकुलेट कर सकते हैं अगर ध्यान है तो आपको। Next question forty seven, what will be the volume of CO2 NTP obtain calcium carbonate. आपको पता है कैल्शियम कार्बोनेट अगर डिकम्पोज होता है तो इसमें ब्रेक होता है। अगर वन मोल इसके लूंगा तो मेरे पास इसके भी वन मोल मिलेंगे। बट ये कहता है टेन ग्राम ऑफ एटी परसेंट, eighty percent का मतलब 80 ग्राम 100% है और उसमें भी 10 ग्राम का ले रहा है। 10 ग्राम का 80% कितना होता है, 8 ग्राम, तो ये 8 ग्राम हो गया। तो 8 ग्राम का क्या ले रहे हैं हम, 100% अगर बात करें तो कहते हैं मोल कितने होंगे इसके, mole is equal to eight by hundred, ये मोलर मास इतना ही तो होता है, 8 ग्राम ही तो लिया, और इसका मोलर मास होता है 100, तो मोल हो गया इसके पास 0.08। तो 0.08 मोल लूंगा तो CO2 के भी मेरे को 0.08 मोल मिलेंगे। और ये पूछ रहा है कि वॉल्यूम क्या होगा एनटीपी पे, तो भैया मोल इज इक्वल टू क्या होता है, V upon 22.4, तो वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा भैया, मोल है अपने पास 0.08 इंटू 22.4, जिसको सोल्व करूंगा तो अपने पास आ जाएगा लगभग 1.792 लीटर, थर्ड ऑप्शन। भाई 1 मोल से 1 मोल मिल रहा है, ये कह रहा है कि 80% है, 80% का मतलब क्या होता है, प्योर 80 ग्राम है उसके अंदर, 80% का मतलब 80 ग्राम, तो 10 ग्राम उसमें से ले रहा है, 10 ग्राम का मतलब 8 ग्राम हो गया, 8 ग्राम परसेंट, 80% तो यही होता है 10 ग्राम का, 10 ग्राम का 8 ग्राम 80% होता है, तो 80 ग्राम, 8 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट लेने पर हमको CO2 का कितना वॉल्यूम मिलेगा, सिंपल से ये कहना चाह रहा है। 1 मोलल कहता है the mole fraction of the solute it's 1 molar solution, mole fraction X of H two O का निकालना है, 1 मोलर का मतलब 1 K G, one upon fifty five point five plus one is equal to क्या हो जाता है, वन अपॉन फिफ्टी सिक्स पॉइंट फाइव। ये तो डायरेक्ट है, कैलकुलेट कर सकते हैं। मोल होता है N H two upon total mole निकाल सकते हैं। 1 मोलर जलीय विलेय पदार्थ का निकालना है, तो 1 मोलर जलीय विलयन का मतलब क्या होता है, 1 मोल पर के जी, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन ये करा है 10 gram urea dissolve in water the weight of solution become 400 gram. तो कहता है 10 ग्राम यूरिया जल में घोला जाता है, विलयन का भार इतना है, तो कुछ नहीं है, 10 बाई कितना हो जाएगा, 10 by four hundred into सौ is equal to weight by weight percentage हो जाएगा, mass of solute upon mass of solution into 100 क्या हो जाएगा, 2.5%, थर्ड ऑप्शन। कहता है कि एक empirical formula of organic compound is C H two, then find the molar molecular formula of vapour density दे रखी है, तो भैया मॉलिक्यूलर मास Vapour density into two, vapour density दे रखी है फोर्टीन इंटू टू, तो कितना हो जाएगा twenty eight. Empirical N is equal to क्या होता है, molar mass upon empirical mass. Molar mass twenty eight, empirical mass अपने पास फोर्टीन हो जाएगा। ये फॉर्मूला ये रहा C H two, twelve है प्लस टू इतना इतना आ जाएगा फोर्टीन हो जाएगा, तो कितना आया टू। तो सी एच टू को टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, सी टू एच फोर हो जाएगा इसका फर्स्ट वन। कहते हैं the aqueous solution of sulphuric acid is mole fraction of water point five, molarity पूछिए, मोललता पूछिए, धारणा मोललिटी पूछ रही है। तो मोललता पूछता है तो आपको पता है एच टू है उसका मोल फ्रैक्शन दे रखा है पॉइंट एट फाइव, तो H two S O four का कितना होगा भैया पॉइंट वन फाइव हो जाएगा। तो अगर मैं फॉर्मूला देखूं मोललिटी का, एम इज इक्वल टू क्या होता है, mole of H two S O four, mole fraction of H two S O four into one thousand upon mole fraction of water into molar mass, molar mass of H two, यही तो होता है। तो अपने पास कितना है zero point eight five into one thousand upon zero, sorry eight five का वन फाइव है, जीरो पॉइंट वन फाइव, ये zero point eight five into eighteen होता है, इसको सोल्व कर लीजिए, नाइन पॉइंट एट एम होता है। थर्ड ऑप्शन आ जाएगा अपने पास। तो रिलेशन है मोल, मोल फ्रैक्शन और मोलरिटी में। अपने पास है एवरेज दे रखा है, इसने कहता है B twelve B eleven two isotope of और एवरेज मास ऑफ टेन पॉइंट टू। आपको पता है एवरेज मास, मैं कह रहा हूँ परसेंटेज ऑफ एब्यूडेंट बी टेन का अगर मैं एक्स मान लेता हूँ और percentage of abundant of B eleven का मैं हंड्रेड माइनस एक्स मानता हूँ, क्या करेंगे हम, एवरेज एटॉमिक मास जो होता है वो वन पॉइंट टू दे रखा है, तो हम कहेंगे x into ten plus hundred minus x into eleven upon hundred percent, यही तो होगा। अगर इसको सॉल्व करता हूँ मेरे पास, तो हमारे पास x की जो वैल्यू आएगी वो x की वैल्यू अपने पास आएगी एट्टी परसेंट, सॉरी हंड्रेड अपने पास आ जाएगा, x की वैल्यू आएगी अपने पास लगभग लगभग ये वन एट्टी परसेंट, तो वो कितना हो जाएगा hundred minus eighty is equal to क्या हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट। तो हमारे पास ऑप्शन एटी और ट्वेंटी परसेंट, ये एवरेज एटॉमिक मास का कैलकुलेट किया जाता है।
ये करा है कि एक सॉल्यूशन लिया 50 का, ये है एक सॉल्यूशन 100 वन एम का है और 100 और 0.5 एच सी एल है, रिजल्टिंग सॉल्यूशन निकालना है। आपको पता है M R is equal to क्या होता है, M one V one plus M two V two plus M three V three upon V one plus V two plus V three. Calculate करें हम 50 into two plus second molarity अपने पास है 1 into hundred into third molarity अपने पास है point five into hundred upon V one V two V three को ऐड करें तो 250 आता है, तो हमारे पास आएगा 250 अपॉन 250, तो हमारे पास आ जाएगा 1 M. Option number second. Resulting solution निकालना है सीधा सीधा आपको, ठीक है। नेक्स्ट अपने पास देखिए, calculate the number of chlorine and chromate in bleaching powder. और ये ब्लीचिंग पाउडर की अगर बात करें तो आपको पता है सी आर ओ फोर की स्ट्रक्चर क्या होती है भैया, ये तो होती है अपने पास। तो इस हिसाब से अगर देखें तो ब्लीचिंग पाउडर जो होता है कैल्शियम ओ सी एल, ये ब्लीचिंग पाउडर में आता है। तो आपको ध्यान रखना एक प्लस वन होता है, एक माइनस वन होता है। अगर मैं इनको कैलकुलेट करें हमारे पास तो देखिए कितना हो जाएगा, 1 2 3 4 5 6, यानी प्लस सिक्स इसमें रहता है, plus one minus one second option हो जाएगा अपना। यानी एक्सेप्शनल केस में आते हैं भैया, तो थोड़ा सा ध्यान रखना इनको। देखिए X mole iron third oxalate लेना है, तो वही बात है के एम एन ओ फोर, इसमें ये क्या पूछ रहा है भैया, equivalent weight of ferrous C two O four oxalate है अपने पास, एफ ई टू थ्री, ये फॉर्मूला होता है इसका। ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है इसकी, थ्री प्लस थ्री में होती है यहाँ पे, थर्ड आयरन थर्ड का लिए बोल रहा है नहीं अपने को, तो फॉर्मूला ये होता है। 1 mole of K M N O four oxidize X mole of iron, तो मेरे को पता है 1 मोल ले रहा है तो 1 मोल के लिए इसका एन फैक्टर, इसका एक्स मोल है, इसका एन फैक्टर। आपको पता है के एम एन ओ फोर का एसिडिक मीडियम में जो एन फैक्टर निकालेंगे हम, वो हमारे पास क्या निकलेगा, फाइव इंटू एन, और इसका एक्स इंटू इसका एन फैक्टर कितना है, अगर ये ऑक्सीडाइज होता है तो आपको पता है एफ ई थ्री प्लस में कन्वर्ट होता है टू, और C two O four two minus three, तो सिक्स हो गया, तो इसका एन फैक्टर सिक्स, तो एक्स इज इक्वल टू क्या होगा, एन तो इसका वन है ना, वन मोल ले रहा है, तो X is equal to five by six, option number four. यानी जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो इक्विवेलेंट दोनों को इक्विवेलेंट कर दो भैया, इक्विवेलेंट कर दो दोनों का, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर। 56 में एस एट में सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट और वैलेंसी कितनी होती है। एस की बात करें, आपको पता ही है एस ये स्ट्रक्चर होती है, तो इसकी जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है और वैलेंसी वन और टू होती है, जीरो और वन ये स्ट्रक्चर होती है, क्राउन शेप होती है इसकी स्ट्रक्चर एस एट की। बी आर टू में कह रहा है कि equivalent weight of B R two ninety six, the following disproportion reaction X निकालना है। देखिए B R two plus O H minus is equal to B R minus plus X calculate करना है इसमें। तो देखिए equivalent weight is equal to होता है M M upon N factor, M M निकाला जाता है two into eighty upon N factor, तो N factor is equal to क्या होगा, इक्विवेलेंट लगभग एटी अपॉन इक्विवेलेंट वेट जो कि हमारा दे रखा है 96, तो इसका आएगा 5, तो एन फैक्टर 5 हो गया। तो ऐसा कौन सा है जो इसमें से यहाँ जाने में 5 का प्लस फाइव का चेंज आ रहा है, तो प्लस फाइव के अंदर देखिए तो ये आर प्लस सेवन हो गया, इसमें देखें तो प्लस वन प्लस थ्री और प्लस फाइव हमारे पास थर्ड ऑप्शन हो गया। क्लियर। ये है अपने पास वेनेडियम का ऑक्सीडेशन, इसमें कह रहा है कि the oxidation state of vanadium N H four V O three, तो ये ब्रेक सॉल्ट है एक जो ब्रेक होता है एन एच फोर प्लस और वेनेडियम ट्राइऑक्साइड माइनस, तो वी ओ थ्री माइनस, तो इसके अंदर इसका ऑक्सीडेशन प्लस फाइव होता ही है, कैलकुलेट कर लीजिए, सीधा सीधा क्वेश्चन है।
ये अपने पास है ऑक्सीडेशन, ये कह रहा है कौन सी रेडॉक्स रिएक्शन के लिए करेक्ट स्टेटमेंट है। कहा जाता है S two O three three minus plus I two two gives S four O six two minus plus two I minus. देखिए जीरो से माइनस वन हो रहा है, यानी यहाँ से यहाँ जब जाते हैं हम तो आई टू आई माइनस में क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। जीरो से माइनस वन और रिडक्शन होता है इसका, यहाँ से यहाँ जाते हैं और यहाँ से यहाँ इसका ऑक्सीडेशन होता है। तो जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो रिड्यूसिंग एजेंट और जिसका रिडक्शन हो रहा है तो वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो इसमें देखिए S two O three get reduce in S two O four, S two O three reduce होता है नहीं ऑक्सीडाइज होता है, ये गलत है। S two O three S O four में ऑक्सीडाइज हो रहा है, सही है। आई टू आई माइनस में अपचयित हो रहा है, यानी I two get reduce in I minus, reduce हो रहा है, और I two get oxidise, oxidise नहीं है, आई टू आई माइनस में ऑक्सीडाइज नहीं होता, यानी बी और सी हमारा सेकंड ऑप्शन। रिएक्शन है, ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करके कर सकते हैं। निम्न ये कह रहा है कि which is the following is not redox reaction, निम्न में से कौन सी रेडॉक्स अभिक्रिया नहीं है जिसमें अपचयन और रिडक्शन, अपचयन और ऑक्सीडेशन कह सकते हैं, अपचयन और ऑक्सीकरण नहीं होता। मतलब कॉपर की अगर देखें तो ये जीरो है, ये टू माइनस है, ये टू प्लस है, सॉरी ये जीरो होगा, यहाँ जीरो है, ये टू माइनस में आता है, ये रेडॉक्स रिएक्शन है। ये रेडॉक्स रिएक्शन नहीं होगी, इसमें कोई चेंज नहीं हो रहा। जिंक का टू प्लस है, यहाँ यहाँ जीरो है, ये टू प्लस में जा रहा है, टू प्लस है जीरो में जा रहा है, रेडॉक्स होगा। यहाँ जीरो है माइनस वन में, माइनस वन है, जीरो है, रेडॉक्स रिएक्शन, यानी not redox reaction. तो सेकंड ऑप्शन हमारा रेडॉक्स रिएक्शन, जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन बोथ आर साइमल्टेनियस, दोनों साथ साथ होते हैं तो उसको हम रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। Select the correct one. Oxidation state आपको पता है इसके अंदर टू माइनस होता है, इसमें प्लस सिक्स होता है, इसमें प्लस सिक्स होता है, इसमें टू पॉइंट फाइव होता है। तो सेकंड ऑप्शन हमारा peroxide linkage H O S O O H, इस तरह इसके अंदर प्लस सिक्स होता है। तो सेकंड ऑप्शन हो गया हमारे पास, परऑक्साइड लिंकेज होता है। निम्न में से तुल्यांक के बाहर निकालना, इक्विवेलेंट वेट हो F E two O three, आपको पता है F E two O three, sorry F E two O four के अंदर ये रहता कैसे है कि F E O plus F E two O three में रहता है। देखिए एक तो होता है टू प्लस का और एक होता है थ्री प्लस में, हमेशा याद रखो। तो देखिए तो दो चीजें हैं। अब ये कह रहा है कि यहां से इस कंडीशन से ये जा रहा है F E two O three में, तो इसके अंदर टू, यहाँ से यह बनेगा भैया F E two O three, तो यहाँ से थ्री प्लस, तो टू प्लस से तो थ्री प्लस में जा रहा है, थ्री प्लस में थ्री प्लस में क्या आता है, यानी इसका एन फैक्टर क्या होगा वन। तो equivalent weight is equal to क्या होता है, M M M upon one, तो क्या हो जाएगा केवल वन, वन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, which is the following behave as a oxidizing agent. Oxidizing agent आपको पता ही है एच एन ओ टू और H, H two O, H two S O three होता है, लिस्ट है अपने पास। Equivalent mass of oxidizing agent in the reaction, equivalent mass of oxidizing agent, equivalent mass निकालना है अपने को, तो देखिए S O two plus S two S is equal to three S plus S two O. यहाँ फोर प्लस है, यहाँ टू माइनस है, फोर प्लस से भी जीरो हो रहा है और माइनस टू से भी जीरो हो रहा है, तो फोर प्लस से जीरो हो रहा है, इसका मतलब एस ओ टू का मोलर मास कितना होता है, यानी रिड्यूस हो रहा है, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन हो गया, एस ओ टू। और एस ओ टू का मोलर मास क्या होता है भैया, सिक्सटी फोर। कितना चेंज हो रहा है इसमें, फोर का, तो equivalent weight is equal to क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर पॉइंट फोर, कितना हो जाएगा भैया, सिक्सटीन। तो पहले इसमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को आइडेंटिफाई करना है, उसका मोलर मास कैलकुलेट करना है, मोलर मास में एन फैक्टर से डिवाइड करना है और हमारे पास इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट हो जाएगा। ये कह रहा है फोर ग्राम टेन लीटर में है, तो भैया वही बात है, मोलरिटी निकालनी है, weight upon M M into V into one thousand, weight दे रखा है फोर अपॉन एम एम दे रखा है फोर्टी इंटू टेन लीटर दे रखा है, तो क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन एम हो जाएगा, वन ऑप्शन। कहता है S three P O three में उसका एन फैक्टर क्या होगा, एस थ्री पी ओ की स्ट्रक्चर क्या होती है भैया, एक पी एच बॉन्ड होता है, ये स्ट्रक्चर होती है भैया S three P O three में। ये पी एच बॉन्ड तो ब्रेक होता नहीं है, तो इसका एक एच प्लस तो ये रिलीज होगा, एक एच प्लस ये रिलीज होगा, that means इसका एन फैक्टर कितना हो जाएगा टू, एन फैक्टर टू। जितने number of H plus ion देखते हैं सीधा एन फैक्टर निकालने के लिए। Which following compound does not decolourise acidic solution of K M N O four. आपको पता है के एम एन ओ फोर क्या करता है, KMnO4 अपने पास करता है fusion, F U double S S I O N से याद रखा करो हमेशा। फ्यू एफ का मतलब होता है एफ ई टू प्लस को एफ ई थ्री प्लस में कन्वर्ट करता है, यू का कोई मतलब नहीं है। S O three two minus को ये S O four two minus में ऑक्सीडाइज करता है। एस एन टू प्लस को ये एस एन फोर प्लस में कन्वर्ट करता है। एस टू माइनस को सल्फर में कन्वर्ट करता है। आई माइनस को आई टू में, ओ का मतलब होता है ऑक्सलेट को सी ओ टू में, और एन का मतलब होता है N O three N O two को एन ओ थ्री माइनस में कन्वर्ट करता है। ये आपको याद रखना चाहिए। तो एफ ई टू प्लस को ये ऑक्सीडाइज करता है, या एफ ई थ्री प्लस है, एफ ई एफ इसको कर देगा, इसको कर सकता है, इसको कर सकता है, एफ ई थ्री प्लस को ऑक्सीडाइज नहीं करता। कहता है निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, ट्रू सॉलिड स्टेटमेंट देखना है अपन को करेक्ट। तो देखिए oxidation number of P four, P four में ध्यान रखना जीरो होती है तो ये करेक्ट गलत है अपने पास। Oxidation number of chromium plus six, plus six नहीं होती, इसमें प्लस थ्री होती है, ये गलत है। Oxidation state of N S three, N S three में तो माइनस होती है, बट एजाइड के अंदर आपको पता है वन बाई थ्री होती है, तो ये भी गलत। H N O two can act as a oxidising and reducing agent and oxidising agent of H N O three, ये करेक्ट है। The reaction of NaOH and H2SO4, अभी जस्ट पहले अपने पास अगर बात करें NaOH और H2 की रेडॉक्स रिएक्शन नहीं होती तो हमारे पास वन ऑफ वन स्टेटमेंट ही सही है, तो वन हो गया। नेक्स्ट है द रिएक्शन देखना आपको इसमें क्या क्या हो रहा है। देखिए इस रिएक्शन में बी आर टू जीरो है, ये माइनस वन है, ये सी ओ थ्री में कोई चेंज नहीं हो रहा, सिक्स प्लस फाइव है, यानी जीरो से प्लस फाइव और जीरो से ही माइनस हो रहा है, यानी एक का ही हो रहा है। तो हम क्या कहेंगे इसमें bromine is oxidant, oxidise, bromine क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज भी हो रहा है, and carbonate is a reduce, carbonate reduce, carbonate reduce नहीं हो रहा भैया, एसओ फोर वही टू माइनस है, गलत है। अगर मैं देखूँ ये करा है it correct of, इसका ऑप्शन पूछा है अपने पास, अगर देखिए अपने पास देखिए तो ब्रोमीन इज ऑक्सीडाइज, ऑक्सीडाइज हो रहा है, ब्रोमीन इज रिड्यूस, ये भी रिड्यूस हो रहा है, तो it is the disproportion reaction, ये भी, यानी फर्स्ट ऑप्शन अपना गलत है, तो अपने पास क्या हो जाएगा B C D, B C और डी।
सेवेंटी क्वेश्चन कहता है how much mass tribasic molecule. तो भैया ट्राइबेसिक के लिए अपने पास देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का whole twice is equal to, कोई भी ट्राइबेसिक ले लिया इसने, उसका इक्विवेलेंट निकालना है। तो इक्विवेलेंट के लिए अपने पास क्या होगा, इसका concentration upon N is equal to N factor, इसकी कंसंट्रेशन जो कि मैं एक्स मान लूँ, इसका एन फैक्टर। अगर कंसंट्रेशन की अगर हंड्रेड की बात करें तो मास अपॉन मोलर मास हो जाएगा, तो क्या कहेंगे आप इसका point one into N factor इसका टू, इसका एक्स मान लेता हूँ, इसका एन फैक्टर थ्री, अगर मैं इसको वन ही मानूं, इसको अगर दोनों को इक्विवेलेंट रखें तो एक्स इज इक्वल टू क्या आएगा, two by three. Two by three calculate कर सकते हैं इसको। सॉल्यूशन को hundred M L point one M ले लिया तो पॉइंट वन डाइबेसिक है, हंड्रेड एम एल लिया तो हम उसको भी कैलकुलेट करना पड़ेगा। ये सीधा सा ये अपने मोलरिटी होता है रिलेटेड नॉर्मेलिटी, आपको पता है एन इज इक्वल टू क्या होता है, M into N factor, option second. K two C R two seven आपको पता है एसिडिक मीडियम में किस में कन्वर्ट होता है, C R two O seven two minus is equal to कितने में चेंज होता है, सी आर थ्री प्लस में कन्वर्ट होता है। अगर देखें तो इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है, चौदह, चौदह में से प्लस सिक्स होती है, अगर आपको पता है तो ये प्लस थ्री में कन्वर्ट होता है, टू ये तो कन्वर्ट होता है इसका, तो एक का ट्वेल्व प्लस होता है, यहाँ दो का प्लस सिक्स होता है, चेंज कितना होगा प्लस सिक्स का, इक्विवेलेंट इसका एन फैक्टर कितना होता है सिक्स, ये ध्यान रखना है। K M N O four K two C R two seven C R three plus में ध्यान रखना रिड्यूस होता है, तो एसिडिक मीडियम में, बेसिक मीडियम में चेंज हो जाता है, बेसिक मीडियम में तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता ही नहीं है। ये कहता है which of the following compound is the oxidation number iodine in fraction, fraction के अंदर I three minus होता है, इसका वन बाई थ्री होता है, minus one by three oxidation state इसका होता है। और इसमें कैलकुलेट करें तो इसमें थ्री माइनस, इसमें sorry three plus, five plus और सेवन प्लस, इसमें minus one by three fraction में होता है। ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ आयरन, इसमें अभी हमने बात की थी ध्यान में, तो F E three O four होता है, उसमें भैया ferrous F E two plus में भी रहता है और एफ ई थ्री प्लस में भी चेंज रहता है, ऑप्शन नंबर थर्ड दोनों में रहता है, एफ ई ओ और F E two O three में।
फिर कहता है कि स्टेटमेंट Na2S4 के बारे में सत्य कथन कौन सा है। Na2S4 की अगर देखें तो आपको पता है NaOSO, यहाँ पे क्या होता है, फोर एस होते हैं इसमें ऐसे, अगर आपको पता है तो फोर एस होते हैं। इधर O N A, O N A, double bond O, double bond O, double bond O और डबल बॉन्ड ओ, ये स्ट्रक्चर होती है। तो इसमें तो ये तो प्लस फाइव होते हैं, ये भी प्लस फाइव होते हैं और ये जीरो जीरो होता है। अब देख लिए सभी सल्फर का ऑक्सीकरण 2.5 है, नहीं है। ऑल द ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, 2.5 नहीं है। Two sulphur oxidation state plus two, plus two है ही नहीं है। सल्फर है ऑक्सीजन प्लस थ्री, वो भी नहीं है। टू एटम है plus five, two atom plus five में है, एंड वाइल ऑक्सीजन एटम ये सॉरी and other two oxygen state क्या है, जीरो, यानी ये तो अपना पास फोर्थ ऑप्शन अच्छा होता है। ओके, ये हमारे पास कंप्लीट होता है अपना मोल कंसेप्ट का। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.